Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, काफ़ी घने हैं, काफ़ी मजबूत बाल हैं उसके। तो गाइज़ अगर आप भी ऐसे लंबे घने मजबूत बाल पाना चाहते हैं तो आपको अपने बालों की प्रॉपर केयर करनी पड़ेगी। Winters में हमें अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए, क्योंकि विंटर में हम Oiling भी करके रख सकते हैं, अपने बालों को कवर भी करके रख सकते हैं, ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। गर्मियों में स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो Winters में आप अपने बालों का ज़्यादा ध्यान रखिए। मस्टर्ड ऑयल अपने बालों पर लगाइए, सरसों का तेल बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। अच्छी तरह से अपने बालों पर मसाज कीजिए। इसके बाद आप ब्रेड बनाकर रखिए, बालों को कवर करके रखिए, तो आपके बाल इतनी जल्दी लंबे हो जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ चार हफ्ते यानी कि एक महीना आप ऐसे करके देख लीजिए। अपने बालों को बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखें। हेयर वॉश करने के बाद अच्छी तरह से Oiling करें। Oiling करने के बाद ब्रेड बनाकर रखें, अपने बालों को कवर करके रखें। तो सिर्फ एक महीने में, सिर्फ चार हफ्तों में आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी, हेयर फॉल बंद हो जाएगा, जो भी आपको हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएंगी। क्योंकि Oiling करने से हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, घने हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं। जब हम ब्रेड बनाकर रखते हैं, अपने बालों को कवर करके रखते हैं ना, तो हमारे बाल बहुत तेज़ी से लंबे होते हैं। जब हम अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई रखते हैं, रूखा सूखा रखते हैं, ओपन रखते हैं, तो हमारे बाल कमज़ोर हो जाते हैं, बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं होती है। तो सिर्फ़ और सिर्फ एक महीना ऐसे करके देखिए, अच्छी तरह से Oiling करके रखिए और अपने बालों पर हर रोज़ कॉम्बिंग कीजिए। हर रोज़ कॉम्बिंग करने के बाद आप ब्रेड बनाएं, Oiling ज़रूर करें। मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ, आपको जो भी ऑयल अच्छा लगता है आप वही ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हेयर फॉल ज़्यादा हो रहा है तो आप विटामिन ई का कैप्सूल ऑयल में ऐड कर लीजिए। बिल्कुल नीट एंड क्लीन बालों पर आपको Oiling करनी है। इस तरह से आप ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। अगर आप एक गर्ल हैं तो आप सिंगल स्लीक ब्रेड बना सकते हैं। अपनी ब्रेड को कवर कर लीजिए, रिबन वेयर करके आप अपनी ब्रेड को फोल्ड कर सकते हैं या फिर आप परांदी का यूज़ कर सकते हैं। एक महीने में आपके बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी, आपके बाल इतने ज़्यादा लंबे हो जाएंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको डैंड्रफ, ईचिंग, स्कैल्प इन्फेक्शन कोई भी प्रॉब्लम है वो सारी आपकी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी सिर्फ और सिर्फ Oiling करने से। Winters में आप ऐसा कर सकते हैं। गर्मियों में तो स्वेटिंग की वजह से हम बालों की ज़्यादा केयर नहीं कर पाते, बट Winters में एक महीना ऐसे करके देख लीजिए, फिर आपके बाल भी जशन की तरह लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग, हेल्दी हो सकते हैं। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.